नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का प्रश्न सात हम कर रहे हैं। एक संख्या बारह से विभाज्य है, बारह से विभाज्य यानी बारह के पहाड़े में आती है, और कौन सी संख्याएं हैं जिनसे यह संख्या विभाज्य होगी? तो देखें, सबसे पहले हम बारह के गुणनखंड देखेंगे। बारह आता है, बारह एकम बारह, दो छिके बारह और तीन चौके बारह। तो बारह के गुणनखंड क्या होंगे? बारह के गुणनखंड होंगे एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। बच्चों इसका मतलब क्या है? देखिए बारह इन सब के पहाड़े में आता है, तो जो बारह के पहाड़े में आएगा वो इन सब के पहाड़े में भी पक्का आएगा, है ना बच्चों। जैसे चौबीस है, एक के पहाड़े में भी आता है, दो के पहाड़े में भी आता है, तीन के, चार के, छः के पहाड़े में और बारह के पहाड़े में भी आता है। बारह तीन छत्तीस, छत्तीस भी एक, दो, चार, छः, तीन, चार, छः और बारह सबके पहाड़े में आता है। तो जो भी बारह के पहाड़े में आएगा वह एक, दो, तीन, चार, छः और बारह इनके पहाड़े में तो आएगा ही आएगा। तो हमसे बोला गया और कौन सी संख्याएं हैं, यानी बारह के अलावा और कौन सी संख्याएं हैं जिनसे यह संख्या विभाज्य होगी। तो हम लिखेंगे यह संख्या एक, दो, तीन, चार और छः से, बारह तो पहले ही है ना, से हमेशा विभाज्य होगी। कोई भी संख्या है यदि बारह के पहाड़े में आती है तो वह एक, दो, तीन, चार और छः के पहाड़े में हमेशा आती होगी। बस इतना सा ही काम था इस प्रश्न में। आशा करता हूँ यह प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।